Hello everyone, this is Anuja और आज का टॉपिक है द्वितीय अफगान साम्राज्य शेरशाह सूरी। ये topic second year BA part second year के फर्स्ट पेपर मध्यकालीन भारत का इतिहास से लिया गया है। इस वीडियो में हम लोग शेरशाह सूरी के बारे में अध्ययन करेंगे। सभी को पता है कि पानीपत का जो पहला युद्ध हुआ था बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में, उसमें बाबर ने इब्राहिम लोदी को पराजित किया और भारत में मुग़ल सत्ता की स्थापना की, मुग़ल राजवंश की स्थापना की। यह युद्ध 1526 ईस्वी में हुआ था। इस युद्ध के उपरांत पूरी तरीके से अफगान शक्ति जो थी नष्ट नहीं हुई थी और बंगाल बिहार वाला जो क्षेत्र है, जौनपुर, बंगाल, बिहार इत्यादि क्षेत्रों में अभी भी अफगानों का दबदबा जो था वो बना हुआ था। आगे चल कर के इन्हीं अफगानों का नेता शेर खां, जो शेरशाह के नाम से दिल्ली में अपनी सत्ता उसने स्थापित की और दिल्ली में कुछ समय के लिए शासन किया और सूर राजवंश की स्थापना की। ये जो सूर राजवंश था, अफगान वंश था, इसीलिए इसे दूसरा अफगान वंश कहते हैं, क्योंकि पहला अफगान वंश जो था लोदी वंश, ये भी अफगान ही थे। तो पहला अफगान साम्राज्य जो था लोदियों के द्वारा स्थापित किया गया और दूसरा शेरशाह के द्वारा, इसीलिए इसे द्वितीय अफगान साम्राज्य का संस्थापक कह सकते हैं। शेरशाह का जो शासनकाल था एक श्रेष्ठ और सुसंगठित शासन व्यवस्था के लिए प्रसिद्ध है। शेरशाह के बचपन की अगर बात करें तो उनके बचपन का नाम फरीद था और इब्राहिम सूर के ये पुत्र थे। इब्राहिम सूर जो है पेशावर के निकट अपना घोड़ों का व्यवसाय करते थे और आगे चल कर के वो इन्होंने हरियाणा के जो जागीरदार थे वहाँ पर अपने यहाँ नौकरी कर ली और इसी का पुत्र था हसन खां, जिसकी यहाँ फरीद खां या शेरशाह का जन्म हुआ। शेरशाह के जन्म स्थान और उनके जन्म की वर्ष के संबंध में बहुत अधिक मतभेद है। कुछ लोग चौदह सौ छियासी ईस्वी में उनका जन्म होना बताते हैं, कुछ चौदह सौ बहत्तर ईस्वी में उनका जन्म होना बताते हैं। हसन खां जो हैं उन्होंने नौकरी बदली और जौनपुर के जो गवर्नर थे जमाल खां, उसके यहाँ नौकरी कर ली और जब वो बिहार गए तो उसके साथ हसन खां भी बिहार चले गए और यहाँ पर हसन खां को जमाल खां ने सहसराम, खवासपुर और टाडा के जो परगना थे उनका जागीरदार बना दिया। आगे चल कर के ये जो हसन खां की जागीर थी इसका प्रबंध शेरशाह ने भी किया और पहली बार एक कुशल प्रबंधक के रूप में उसकी छवि जो है दिखाई देती है इस जागीर के प्रबंधन के दौरान।
शेरशाह ने इस जागीर में ज़मीन की विधिवत पैमाइश करवाई, उसका वर्गीकरण किया और उसमें होने वाली पैदावार के आधार पर अलग अलग तरीके से उसको वर्गीकृत कर और वहाँ लगान संबंधी श्रेष्ठ व्यवस्था स्थापित की। किसानों के हितों का ध्यान देते हुए उसने भ्रष्ट अधिकारियों को सजाएँ भी दी और किसी के भी साथ पक्षपातपूर्ण व्यवहार नहीं किया। और इसी समय में उसने शासन प्रबंध का उचित जो है अनुभव प्राप्त किया। शेरशाह ने दक्षिणी बिहार के शासक बहार खां लोहानी के यहाँ फिर नौकरी कर ली और उसकी मृत्यु के पश्चात यानी बहार खां की जब मृत्यु हो गई तो उसका जो उत्तराधिकारी था जलाल खां अल्पवयस्क था तो जलाल खां के संरक्षक के रूप में उसने बिहार के डिप्टी गवर्नर की हैसियत से बिहार के शासन और वहाँ की सेना का पुनर्गठन किया। वहाँ के जो लोहानी सरदार थे वो इससे काफ़ी असंतुष्ट हो गए क्योंकि हसन खां फरीद जो था या शेरशाह जो था उसकी शक्ति में बहुत अधिक वृद्धि हो रही थी। तो उन्होंने बंगाल का जो शासक था नुसरत शाह, उसको बिहार पर आक्रमण करने के लिए राजी कर लिया और पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में बंगाल का शासक था नुसरत शाह, उसने दक्षिणी बिहार पर आक्रमण किया। इस युद्ध में शेरशाह जो था उसने नुसरत खां को बुरी तरीके से परास्त किया और शेर शाह की प्रतिष्ठा जो थी उसमें और अधिक वृद्धि हो गई। फरीद इसका प्रारंभिक नाम था शेरशाह का और ऐसा कहा जाता है कि बिहार के शासक बहार खां लोहानी के यहाँ नौकरी करते हुए उसने एक शेर को बिना किसी अस्त्र के बिना किसी हथियार के मार डाला और बहार खां लोहानी ने उसे शेर खां की उपाधि प्रदान की। और आगे चल कर के जब ये शासक बना तो इसने शेर शाह की उपाधि धारण की। अब दक्षिणी बिहार में जब इसकी शक्ति सुदृढ़ हो गई तो इसने चुनार का दुर्ग था उस पर अधिकार कर लिया। चुनार में गवर्नर था ताज खां सारंगवानी और इसकी सबसे प्रिय बेगम जो थी, सबसे छोटी बेगम थी लाड मल्लिका। जब ताज खां सारंगवानी की मृत्यु हो गई तो उसके जो पुत्र थे उन्होंने लाड मल्लिका के खिलाफ झगड़ा जो है वो शुरू कर दिया और लाड मल्लिका ने शेर खां को आमंत्रित कर चुनार का दुर्ग उसे सौंप दिया और स्वयं शेर खां से विवाह कर लिया। चुनार का दुर्ग जो है सामरिक दृष्टि से बहुत अधिक महत्वपूर्ण था। साथ ही शेर शाह को चुनार से काफ़ी धन भी प्राप्त हुआ। इससे उसकी जो महत्वाकांक्षा थी उसको और अधिक बल मिला। हुमायूं से आरंभिक संघर्ष।
हुमायूं जो था उसने चुनार पर घेरा डाला। शेरशाह जो था उस किले की रक्षा का दायित्व अपने पुत्र को सौंप करके स्वयं भरकुंडा की तरफ़ चला गया। इस समय जो हुमायूं था उसे ये सूचना मिली कि गुजरात का शासक बहादुर शाह चित्तौड़ पर आक्रमण कर रहा है और हो सकता है कि वो दिल्ली पर भी आक्रमण करे। तो दिल्ली पर आक्रमण की इस आशंका से प्रेरित होकर हुमायूं जो था उसने शेर खां से संधि करने का निश्चय किया और शेर खां से 1533 ईस्वी में संधि कर ली। शेर खां जो था उसने हुमायूं के प्रति स्वामी भक्त रहने का, रहने की, रहने का आश्वासन दिया या प्रतिज्ञा की। बंगाल अभियान और रोहतासगढ़ पर शेरशाह का अधिकार। शेरशाह जो था मुगलों की ओर से निश्चिंत हो गया। अब उसने अपनी शक्ति को बढ़ाना प्रारंभ किया। इसके लिए उसने जब जिस समय हुमायूं चुनार का घेरा डाला हुआ था उस समय शेरशाह जो था वो बंगाल की ओर आगे बढ़ गया और बंगाल पर आक्रमण कर उसने गौड़ का जो दुर्ग था उस पर अधिकार कर लिया। गौड़ में बंगाल के शासकों का खजाना था और उसने इस खजाने को प्राप्त किया और इस खजाने को सुरक्षित रखने के लिए उसने रोहतासगढ़ का जो दुर्ग था उसको चुना। रोहतासगढ़ जो था वहाँ का शासक हिंदू शासक था जो शेर शाह का मित्र था और शेर शाह ने उससे अपने परिवार और इस खजाने के लिए शरण प्राप्ति का प्रयास किया और रोहतासगढ़ के शासक ने उन्हें शरण प्रदान कर दी। ऐसा कहा जाता है कि वहाँ शरण लेने के पश्चात उन्होंने जो हिंदू शासक था और उसके जो सैनिक थे उनको उनको दुर्ग से निकाल करके और दुर्ग पर स्वयं अपना अधिकार कर लिया। एक उन्हें रोहतासगढ़ का सुदृढ़ दुर्ग अपने शरण के लिए प्राप्त हो गया और दूसरा रोहतासगढ़ में जो खजाना था हिंदू शासकों का वो भी उसे प्राप्त हो गया। हुमायूं जो था उसने जब चुनार पर पुनः आक्रमण कर चुनार पर अधिकार कर लिया था उसके बाद वो बंगाल की ओर आगे बढ़ा और बंगाल के गौड़ दुर्ग पर उसने अपना अधिकार कर लिया। लेकिन इस समय तक शेरशाह जो था सुरक्षित तौर पर रोहतासगढ़ में शरण ले चुका था। हुमायूं की कमी यहाँ पर ये रही कि उसने जब गौड़ पर अधिकार कर लिया उसके पश्चात अगले आठ महीने तक वो वहीं रहा और वहीं विलास में अपना जीवन व्यतीत किया। ये उसकी सबसे बड़ी कमी रही और इसका लाभ उठाते हुए शेरशाह जो था उसने दिल्ली से हुमायूं का संबंध विच्छेद कर दिया और बनारस और चुनार जो दुर्ग था उस पर पुनः शेरशाह ने अपना अधिकार कर लिया।
इस समय गंगा से लेकर के कोसी तक का जो क्षेत्र था, कोसी नदी बिहार में है, वहाँ तक के संपूर्ण क्षेत्र पर शेरशाह का अधिकार हो गया था। अब उसने हुमायूं से संघर्ष करने का सोचा। गौड़ दुर्ग में हुमायूं को हिंदाल, जो उसका भाई था, उसके आगरा के पास विद्रोह करने का समाचार मिला तो उसने वापस आगरा की तरफ़ लौटने का फैसला किया। जब वो मार्ग में चौसा नामक स्थान पर पहुँचा तो चौसा के स्थान पर उसे शेरशाह के सैन्य निकट ही पड़ाव की सूचना मिली तो उसने शेरशाह का सामना करने का निश्चय कर लिया। हुमायूं जो था, उसने प्रारंभ में शेरशाह को संधि का प्रस्ताव भेजा, क्योंकि उसे आगरा भी पहुँचना था और शेरशाह जो था, उसने इस प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया। लेकिन ये दिखावा था क्योंकि वो अचानक से आक्रमण करना चाहता था और हुमायूं जो है, क्योंकि संधि का प्रस्ताव शेरशाह के द्वारा स्वीकार कर लिया गया था तो थोड़ा सा असावधान हो गया हुमायूं। और इसी असावधानी का फ़ायदा उठाते हुए 26 जून पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी को शेरशाह ने अचानक मुगल शिविर पर आक्रमण कर दिया। इस युद्ध में जो हुमायूं की सेना थी वो पराजित हुई और हुमायूं यहाँ से आगरा की तरफ़ निकल गया। इसके पश्चात शेरशाह जो था उसने हुमायूं से अंतिम रूप से निर्णायक युद्ध करने के लिए बंगाल से वो 1540 ईस्वी में रवाना हुआ और कन्नौज के पास जाकर के उसने अपनी मोर्चाबंदी करी। जब वर्षा काल इसके सामने ही हुमायूं ने भी अपनी सैन्य मोर्चाबंदी कर ली और जब वर्षा काल आरंभ हुआ तो अफगानों ने हुमायूं की मुगल सेना पर आक्रमण कर दिया। हुमायूं का जो शिविर था वो निचले स्थान पर स्थित था, इस वजह से उसके शिविर में बारिश का जो पानी था वो भर गया और उनकी जो तोपें थी वो सारी पानी भरने की वजह से खराब हो गई। इस युद्ध में सीधे तौर पर शेरशाह की विजय हुई, मुगल सेना जो थी वो भाग निकली और अनेकों सैनिक कहा जाता है कि जो नदी थी उसके अंदर के डूब करके मर गए। हुमायूं जो था उसने स्वयं बड़ी मुश्किल से नदी को पार करके वहाँ से निकला। बिलग्राम या कन्नौज की जो ये विजय थी 1540 ईस्वी की, इस विजय के साथ ही भारत की जो सर्वोच्च सत्ता थी पुनः अफगानों के हाथ में आ गई। बिलग्राम के इस युद्ध के बाद शेरशाह जो था उसने राज्याभिषेक उत्सव मनाया, शेरशाह की उपाधि धारण की, खुतबा पढ़वाया और अपने नाम के सिक्के ढलवाए।
इसके पश्चात इसने हुमायूं का पीछा करने के लिए बरमजीत गौड़ को भेजा और खवास खां को भी भेजा। इन्होंने हुमायूं को तत्कालीन पंजाब की सीमाओं से बाहर कर दिया और उसके बाद ही उसका पीछा करने का जो ये प्रयास था उसको समाप्त किया। गक्खर जो प्रदेश है वो सिंधु और झेलम के उत्तर में, ये जो नदियाँ हैं उनके उत्तर में स्थित प्रदेश है। सामरिक दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि बाहर से होने वाले जितने भी विदेशी आक्रमणकारी थे वे लगभग इसी मार्ग से भारत में प्रवेश करते थे। तो शेरशाह इस प्रदेश को अपने अधिकृत करना चाहता था, लेकिन भक्करों के गक्खर जो सरदार थे उनके द्वारा शेरशाह का विरोध किया गया। शेरशाह इस इन सरदारों पर पूरी तरह अपना नियंत्रण स्थापित नहीं कर सका, इसीलिए उसने वहाँ पर रोहतास दुर्ग का निर्माण करवाया और लगभग पचास हज़ार के करीब सेना वहाँ रखी। इसी समय उसे टोडरमल जो था वो एक योग्य अधिकारी के रूप में प्राप्त हुआ। जिस समय शेरशाह इस गक्खर प्रदेश में व्यस्त था और बंगाल से उसे बंगाल छोड़े हुए काफ़ी समय हो गया था, तो बंगाल का जो गवर्नर था खिज्र खां, उसने बंगाल में विद्रोह कर दिया और इसकी सूचना प्राप्त होने पर गक्खर प्रदेश को छोड़ करके अपने सैनिक अधिकारियों के हाथों में ये शेरशाह वापस बंगाल की ओर लौटा। वहाँ जा कर के इसने खिज्र खां को बंदी बना लिया और समस्त जो बंगाल प्रांत था उसे अनेक जिलों में, जिसे सरकार कहा गया, इनमें विभाजित कर दिया और प्रत्येक सरकार में एक फौजी शिकदार की नियुक्ति की। ये एक सैनिक अधिकारी हुआ करता था शिकदार, और इसका मुख्य कार्य था शांति और व्यवस्था बनाए रखना सरकार में या ज़िले में। इस प्रकार से उसने प्रांतीय शासन को एक नया रूप प्रदान किया और इन प्रांतीय अधिकारियों पर नियंत्रण स्थापित, नियंत्रण बनाए रखने के लिए उसने काजी फजीलत नामक एक अधिकारी की नियुक्ति भी की। बंगाल के विद्रोह को समाप्त करने के पश्चात शेरशाह 1541 में बंगाल से मालवा की ओर निकला। मा, बंगा, मालवा पर आक्रमण करने के अनेक कारण थे, क्योंकि मालवा का जो क्षेत्र है उसी से होकर के दक्षिण की ओर जाने वाले मार्ग निकलते हैं। सामरिक दृष्टि से भी मालवा का क्षेत्र काफ़ी महत्वपूर्ण है और शेरशाह को ये भी संदेह था कि मालवा मालवा का जो क्षेत्र है हुमायूं उसको अपना केंद्र बना करके और अपनी शक्ति को बढ़ाने का प्रयास भी कर सकता है। इसी वजह से, क्योंकि उस समय अभी भी हुमायूं जो था सिंध के क्षेत्र में ही रुका हुआ था।
मालवा पर आक्रमण करने से पहले ग्वालियर के क्षेत्र से होकर के शेरशाह निकला, ग्वालियर पर अधिकार कर लिया और उसके बाद में रायसीन का जो शासक था पूरणमल, उसने शेरशाह की अधीनता स्वीकार कर ली। यहाँ से शेरशाह सारंगपुर की ओर बढ़ा और इस समय मालवा का शासक कादिर शाह जो था, भयभीत होकर अपनी राजधानी मांडू की तरफ़ आया। लेकिन शेरशाह ने जैसे ही मालवा पर आक्रमण किया तो कादिर शाह जो था उसने भयभीत होकर के समर्पण कर दिया। कादिर शाह से मालवा ले लिया गया, उसके स्थान पर उसको एक अन्य जागीर दी गई, लेकिन उससे संतुष्ट न होने के कारण कादिर शाह जो था रातों रात वहाँ से निकल करके और गुजरात की ओर भाग निकला। इस प्रकार से मालवा में कादिर शाह की सत्ता जो थी वो समाप्त हुई और शेरशाह वहाँ से रणथंभौर की ओर बढ़ा, जहाँ के किलेदार उस्मान खान ने रणथंभौर का दुर्ग बिना किसी प्रतिरोध के, रजिस्टेंस के शेरशाह को समर्पित कर दिया। हमने ऑलरेडी कहा कि रायसीन का जो शासक था पूरणमल, उसने शेरशाह की अधीनता स्वीकार कर ली थी, लेकिन ऐसा कहा जाता है कि पूरणमल जो था उसका मुसलमानों के प्रति उसने काफ़ी शोषणकारी जो है बिहेवियर किया था। उसने जो मुस्लिम सामंत परिवार थे उनकी स्त्रियों को, स्त्रियों का अपमान किया, उन्हें नर्तकी का पेशा अपनाने के लिए विवश कर दिया। इस तरह की शिकायतें जो थी वो शेरशाह को भी प्राप्त हुई और पंद्रह सौ तियालीस ईस्वी में शेरशाह ने मुसलमानों के प्रति इस प्रकार का व्यवहार देखते हुए उसे सजा देने के लिए रायसीन को घेर लिया। रायसीन के जो राजपूत थे उन्होंने आत्मसमर्पण नहीं किया तो शेरशाह ने कुरान इत्यादि का जो है कुरान पर हाथ रख करके और राजपूत राजा और उन सब की सुरक्षा का आश्वासन दिया तो पूरणमल ने आत्मसमर्पण कर दिया। लेकिन आत्मसमर्पण करने के पश्चात उसको साथ ही के एक शिविर में ठहराया गया। लेकिन दूसरे दिन जब वो उठे राजपूत तो उन्होंने देखा कि उनके दुर्ग को पूरी सेनाओं ने घेरा हुआ है। तो इससे पता चलता है कि वो जो आश्वासन दिया गया था आत्मसमर्पण के पश्चात सुरक्षा का, वो सिर्फ एक वचन भंग शेरशाह के द्वारा किया गया और इसकी वजह से पूरणमल जो था उसने अपने समस्त शिविर की जो स्त्रियाँ थीं उनका स्वयं अपने हाथों से उनकी हत्या की और मुगलों के खिलाफ उन्होंने अंतिम रूप से लड़ाई की। ये जो एक घटना है वो कही जाती है शेरशाह के जीवन का एक जो उज्जवल चरित्र था उसमें एक कलंकित करने वाला धब्बा कही जाने वाली घटना मानी जाती है।
इसी समय इन्होंने इसके जो विभिन्न गवर्नर थे, उन्होंने मुल्तान और सिंध की भी विजय कर ली। अब मारवाड़ जो था राजपूताने में एक प्रमुख प्रांत था और मारवाड़ का शासक मालदेव काफ़ी कुशल कूटनीतिज्ञ था और उसने मारवाड़ के शासक ने बीकानेर के जो शासक थे राव कल्याणमल उसको पराजित करके उसके आधे राज्य को अपने मारवाड़ में मिला लिया था। मालदेव जो था उसने हुमायूं को भी सहायता करने की पेशकश की थी, लेकिन उस समय हुमायूं ने मालदेव की सहायता स्वीकार नहीं की और बाद में जब हुमायूं ने अपना दूत मालदेव के पास भेजा तब तक काफ़ी देर हो चुकी थी और मालदेव उस समय फिर सहायता नहीं कर पाया हुमायूं की। इधर जो बीकानेर का शासक था कल्याणमल, वो मालदेव से पराजित होकर के शेरशाह से जा मिला और उसने उसने मालदेव पर आक्रमण करने के लिए शेरशाह को प्रोत्साहित किया। रायसेन की विजय के बाद में जो शेरशाह था उसने मारवाड़ पर चढ़ाई की। शेरशाह और मालदेव की जो सेनाएँ थी वो जैतारण के पास गिरी सुमेल नामक स्थान है, वहाँ पर एक दूसरे के सामने आ खड़ी हुई और जै इस समय कूटनीति का जो है फ़ायदा शेरशाह ने उठाया और ऐसा कहा जाता है कि एक जाली पत्र जो है उसने मालदेव के शिविर के पास डलवा दिया और जब वो पत्र मालदेव को प्राप्त हुआ तो मालदेव को लगा कि उसके जो सरदार हैं वो शेरशाह से मिल चुके हैं। तो ऐसी आशंका होने पर उसने युद्ध नहीं करने का निश्चय कर लिया। लेकिन उसके जो सरदार थे उनमें से दो प्रमुख सरदार थे, जैता और कूपा। उन्होंने शेरशाह के विरुद्ध युद्ध करने का निश्चय किया और बारह हज़ार सैनिकों के साथ अफगान सेना का सामना किया। इस युद्ध में अंतिम रूप से क्योंकि लगभग अस्सी हज़ार अफगान सैनिक थे, उनके सामने ये बारह हज़ार सैनिक अंतिम रूप से टिक नहीं पाए और लगभग सभी युद्ध में मारे गए। लेकिन शेर शाह जो था, राजपूतों की इस वीरता को देख करके बहुत अचंभित हुआ और उसने इस युद्ध के संबंध में कहा है कि वह एक मुट्ठी भर बाजरे के लिए अपनी संपूर्ण भारत की जो बादशाहत थी उसको लगभग खो बैठा था। मारवाड़ पर अधिकार करने के पश्चात उसने यहाँ व्यवस्था का दायित्व जो है खवास खां और ईसा खां को सौंप दिया और स्वयं मेवाड़ की ओर आगे बढ़ा। मेवाड़ में इस समय उदय सिंह का शासन था और उदय सिंह ने 1542 ईस्वी में ही मेवाड़ की गद्दी पर अपना अधिकार किया था। इस समय वह अल्पवयस्क था और शेरशाह की चुनौती का सामना करने में असमर्थ था। इसी वजह से जब शेरशाह मेवाड़ की ओर आगे बढ़ा तो उसने चित्तौड़ पहुँचने से पहले ही चित्तौड़ के दुर्ग की जो चाबियाँ थीं पंद्रह सौ चौवालीस ईस्वी में शेरशाह को सौंप दी।
शेरशाह वहाँ से आगे बढ़ कर के कुंभलगढ़ गया और कुंभलगढ़ पर ही उसने आसानी से अधिकार कर लिया। इस तरीके से कह सकते हैं कि उस समय लगभग संपूर्ण जो राजपूताना था उसके लगभग बहुत बड़े हिस्से पर अफगान, अफगानों का अधिकार हो गया था या शेरशाह का अधिकार हो गया था। कालिंजर की विजय ये अंतिम विजय थी जो शेरशाह के द्वारा की गई। शेरशाह ने रीवा, मध्य प्रदेश में जगह है, तो रीवा के राजा वीरभान बघेला को अपने दरबार में बुलाया, लेकिन उसने वीरभान बघेला जो था उसने कालिंजर के राजा कीरत सिंह के यहाँ शरण ले ली। शेरशाह जो था उसने कीरत सिंह से मांग की कि उसे वीरभान सौंपा जाए, लेकिन कीरत सिंह ने इस मांग को ठुकरा दिया। इसी वजह से नवंबर 1544 के लगभग शेरशाह जो था उसने कालिंजर के दुर्ग पर अपना घेरा डाल दिया। ये घेरा लगभग एक वर्ष तक चला, लेकिन दुर्ग पर अधिकार न हो पाने की वजह से अंतिम उपाय के तौर पर इन्होंने दुर्ग की दीवारों को बारूद से उड़ाने का निश्चय किया और वहाँ बारूद का जाल बिछा दिया। एक ऊँचा बुर्ज तैयार किया गया जिससे दुर्ग के अंदर का जो दृश्य है वो देखा जा सके। ऐसा कहा जाता है कि शेरशाह स्वयं इस बुर्ज पर चढ़ा और उसने बारूद का एक पतीला दुर्ग के भीतर फेंका, लेकिन संयोग से वह पतीला जो था दुर्ग की दीवार से टकरा गया और बारूद के ढेर में जहाँ शेरशाह खड़ा था वापस वहीं आ गिरा और इसकी वजह से भयंकर विस्फोट हुआ जिसमें शेरशाह बुरी तरीके से जल गया। उसे पुनः शिविर में लाया गया। क्या कहा जाता है कि शेरशाह ने आक्रमण को कंटिन्यू करने का आदेश दिया और अंतिम रूप से जो है इस दुर्ग पर, कालिंजर के दुर्ग पर अफगानों का अधिकार हो गया। और ऐसा कहा जाता है कि जब इस विजय की सूचना शेरशाह को मिली तो उसके तुरंत बाद ही उसकी मृत्यु हो गई। इस तरीके से कालिंजर घेरे के दौरान बारूद का घेरा फटने की वजह से शेरशाह की मृत्यु हो गई। अगर शेरशाह की बात करें तो शेरशाह जो है एक ऐसा शासक था जिसका राज परिवार से कोई संबंध नहीं था, साधारण परिवार में इसका जन्म हुआ था, लेकिन अपनी बुद्धिमत्ता और योग्यता की वजह से ये संपूर्ण दिल्ली जो थी उसका शासक बना और एक अड़सठ वर्ष की आयु में शासक बना था, लेकिन उसकी जो महत्वाकांक्षाएँ थी वो असीमित थी। शेरशाह एक वीर सैनिक था, चतुर सेना नायक था और कुशल कूटनीतिज्ञ था। शासन प्रबंध के क्षेत्र में भी उसने रचनात्मक प्रतिभा का परिचय दिया। डॉक्टर कानून को जो है उसे धार्मिक रूप से सहिष्णु बताते हैं, लेकिन हमें ये भी जानकारी मिलती है कि जो रायसीन का शासक था पूरणमल, उसके विरुद्ध शेरशाह ने जिहाद घोषित किया था। और जब मारवाड़ की उसने विजय की तो मारवाड़ के किले में एक मंदिर को ध्वस्त करवा करके उसके स्थान पर मस्जिद भी बनाई थी। तो ये उसकी धार्मिक कट्टरता को प्रदर्शित करते हैं, लेकिन सामान्य तौर पर उसने हिंदुओं के प्रति अत्याचारपूर्ण नीति नहीं अपनाई और उसकी सेना में भी बहुत बड़ी संख्या में हिंदू थे।